नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी सा होम रेमेडी लेकर आया हूँ, जिनको भी सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है, छाती में बलगम जम गई हो और काफ़ी दवाई करने के बाद भी, मेडिसिन लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रही हो, तो ये रेमेडी जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है दोस्तों और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। चलिए आपको मैं बताता हूँ इस रेमेडी को तैयार कैसे करना है, इसके लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। दोस्तों, ये रेमेडी हम सारी ही नेचुरल चीज़ों से बनाने वाले हैं जिसका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। आइए जानते हैं इसे तैयार कैसे करना है। दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने लिया है अजवाइन। अजवाइन दोस्तों हमारे पेट से संबंधित सारी ही समस्याओं को ठीक करती है। गैस, अपच, एसिडिटी की समस्याओं को ठीक करने में मदद करती है। इसके अलावा सर्दी खांसी जुकाम में भी यह फायदा करती है। जिनका भी नाक बंद हो गया हो, सर्दी की समस्या हो, उन्हें अजवाइन का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। अजवाइन का इस्तेमाल आप कई तरीकों से सर्दी खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। एक सबसे पहला तरीका यह है कि अजवाइन को आप तवे पर गर्म कर लीजिए और इसकी पोटली बनाकर गरम-गरम अजवाइन को सूंघें। इससे पुराने से पुरानी सर्दी की समस्या भी ठीक हो जाती है। लेकिन आज मैं आपको दूसरा तरीका बताने वाला हूं। इसके अलावा हमें लेनी है लौंग। लौंग जो होती है दोस्तों हमारी छाती में जमे हुए कफ को बाहर निकालती है। साथ ही इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। ये खांसी को दूर करती है, गले के दर्द से हमें आराम दिलाती है। इसके अलावा लौंग जो होती है यह हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। अगली चीज जो आपको लेनी है दोस्तों वो है ब्लैक पेपर, यानी कि काली मिर्च। काली मिर्च दोस्तों इसे भी सर्दी खांसी जुकाम के दवाइयों में इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में काली मिर्च को कफनाशक बताया गया है। काली मिर्च का इस्तेमाल भी आप सर्दी खांसी जुकाम के लिए कई तरीकों से कर सकते हैं, लेकिन जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ ये बहुत ही इफेक्टिव है, इसे ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है दोस्तों अजवाइन, लौंग और काली मिर्च, तीनों ही चीज़ें आपको किचन में आसानी से मिल जाएगी। अब यहाँ पर चौथी चीज़ जो ले रहे हैं वो है गिलोय। गिलोय के बारे में आप सबको अच्छे से पता भी होगा। गिलोय को आयुर्वेद में अमृत बताया गया है। चाहे इसकी पत्ती की बात करें, चाहे इसकी स्टिक यानी डंडी की बात करें, है ना। ये जो आप देख रहे हैं ये गिलोय का तना है जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। गिलोय का रस बहुत ही फायदेमंद होता है दोस्तों, खासकर सर्दी खांसी, बुखार, बदन दर्द, मलेरिया, चिकनगुनिया या फिर डेंगू जैसी भयंकर बीमारी में भी, है ना। यदि आप गिलोय का रस पीते हैं तो आपकी शारीरिक शक्ति बढ़ जाती है, साथ ही साथ आपको ये छोटी-मोटी बीमारियां तो वो हो ही नहीं पाएगी। तो यहाँ पर हम गिलोय के तने का इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत ही इफेक्टिव होती है दोस्तों, सर्दी खांसी जुकाम के लिए, पुराने से पुरानी बुखार के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके पास गिलोय नहीं मिले तो यहाँ पर आप सात से आठ तुलसी की पत्तियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दोस्तों दो लौंग, चार से पाँच काली मिर्च, आधा चम्मच अजवाइन, है ना, और एक गिलोय का टुकड़ा लिया हुआ है। ये एक इंसान के लिए काफ़ी हो जाता है। हम एक व्यक्ति के लिए काढ़ा बनाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। आपको गैस पर एक पैन चढ़ा लेना है और गैस को स्लो फ्लेम पर रखना है। इसमें हम डाल देंगे एक गिलास पानी। दोस्तों, हम एक गिलास पानी का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं ताकि हम अच्छे से इस काढ़े को उबाल सकें। इसमें हम इन सभी औषधियों को कुट कर डाल देंगे इस तरीके से, और डालने के बाद इसे आठ से दस मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देंगे। दोस्तों, ये जो होम रेमेडी तैयार हम कर रहे हैं, ये शरीर पर सौ फीसदी वर्क करती है। दवाइयों का तो बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है, जबकि इनका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करती है। खासकर इस ठंड के मौसम में इसे काढ़े को जरूर बनाकर आप भी पीजिएगा, आप बच्चों को भी इसे दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, अच्छे से उबल रहा है। इस काढ़े को मीठा करने के लिए हम डाल देंगे इसमें गुड़। इसके लिए आप कभी भी चीनी का इस्तेमाल ना करें। मैं अपने किसी भी रेमेडी में चीनी का इस्तेमाल नहीं करता हूँ। चीनी दोस्तों हड्डियों को कमजोर कर देती है और ठंड का मौसम है, वैसे भी ठंड के मौसम में गुड़ ही इस्तेमाल कीजिए। गुड़ क्या करता है दोस्तों, ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। गुड़ में बहुत ज़्यादा आयरन होता है, हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है। जिन्हें एनीमिया की शिकायत है उन्हें गुड़ का सेवन जरूर करना चाहिए। ये हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है। गुड़ के बहुत से फायदे हैं, तो ठंड के मौसम में जरूर भरपूर गुड़ का सेवन कीजिए। देखिए बहुत ही अच्छे से उबल रहा है। इसे लगभग पाँच से छह मिनट तक और भी उबलने देंगे। जब तक पानी आधा न रह जाए तब तक इसे उबालते रहना है। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी अच्छे से उबल चुका है, पानी भी आधी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे छान लेंगे। दोस्तों, इस रेमेडी को आप लेंगे ना तो सर्दी खांसी की समस्या से तो आपको छुटकारा मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ ये पूरे शरीर की रक्षा करेगा, यानी कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देगा, शरीर को रोगों से लड़ने की ताकत प्रदान करेगा, जिससे आप छोटे मोटे बीमारियों से बचे रहोगे। इसके अलावा आपके जोड़ों के दर्द से आराम मिलेगा। जो आपके घुटनों में, कमर में तकलीफ होती है ना, उससे आपको बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी। मांसपेशी में जो ऐंठन होती है, जकड़न होती है, उससे भी आपको आराम मिलेगा। आप इसे दिन में दो बार भी ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ ठंड के मौसम में लीजिएगा। एक खुराक सुबह ले लीजिए, एक खुराक शाम को ले लीजिए। बच्चों को दे रहे हैं तो बहुत ही कम मात्रा में दीजिएगा। तो दोस्तों, इस रेमेडी को जरूर एक बार ट्राई कीजिएगा। सर्दी, खांसी, जुकाम, गले की खराश, सूजन, इस तरह की समस्या में आपको तुरंत फायदा देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।